Rajasthan के CM अशोक गहलोत द्वारा न्यायपालिका को लेकर की गई टिप्पणी के मामले में अब उनकी शिकायत हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस तक पहुंच गई है। उनके खिलाफ यह शिकायत Rajasthan बार काउंसिल के पूर्व वाइस चेयरमैन योगेंद्र सिंह तंवर ने की है। तंवर ने चीफ जस्टिस को चिट्ठी लिखी जिसमें उन्होंने सीएम गहलोत पर गंभीर आरोप लगाए। वकील तंवर ने लिखा, मैं CM अशोक गहलोत द्वारा न्यायपालिका और वकीलों को लेकर की गई अपमानजनक टिप्पणी की तरफ आपका ध्यान लेकर जाना चाहता हूं। ये टिप्पणी जो अशोक गहलोत ने की है, ये बिल्कुल अपमानजनक टिप्पणी है। ये बयान ऐसा है कि इससे न्याय के प्रशासन पर गंभीर असर हो सकता है और यह विधि व्यवस्था के आत्मविश्वास को कमजोर कर सकता है। सीएम गहलोत ने सार्वजनिक रूप से बयान देते हुए न्यायपालिका पर भ्रष्टाचार करने का आरोप लगाया, जो कि इसकी प्रतिष्ठा को चोट पहुंचा रहा है और उन लोगों की ईमानदारी पर सवाल खड़े कर रहा है जो कि न्याय को बरकरार रखने के लिए प्रयास कर रही है। योगेंद्र सिंह तंवर आगे लिखते हैं, ये बयान न केवल न्यायपालिका की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा रहा है बल्कि विधि व्यवस्था की कार्य प्रणाली को बाधित कर रहा है। ऐसा बयान देकर सीएम गहलोत ने कानून के शासन और उसकी प्रक्रिया के प्रति अनादर जाहिर किया है। उनका बयान ऐसा है कि इससे न्यायपालिका को लेकर लोगों की राय पर असर पड़ेगा और यह, यह नागरिकों के भरोसे को कम करेगा, जो कि एक समाज को बरकरार रखने के लिए जरूरी है। तंवर ने कार्रवाई की मांग करते हुए कहा, मैं आपसे यह अपील करता हूं कि इस चिट्ठी को सीएम गहलोत के खिलाफ आपराधिक शिकायत के रूप में देखा जाए। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि संज्ञान लेकर मामले की जांच कराई जाए और उचित कार्रवाई की जाए। मैं साथ ही यह अनुरोध भी करता हूं कि न्यायपालिका की अखंडता और प्रतिष्ठा की रक्षा के लिए उचित कदम उठाए जाए। ये बहुत जरूरी है। सीएम गहलोत की तरह सत्ता में मौजूद लोगों को उनके बयानों के लिए जवाबदेही होना होगा। ऐसे वो कुछ भी न्यायपालिका के बारे में नहीं बोल सकते हैं जो कि हमारे लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। देश की जो न्यायपालिका है वहाँ हमारे देश की जनता उस पर काफ़ी यकीन करती है, काफ़ी भरोसा करती है। अब ऐसे में प्रदेश के सीएम अगर ऐसी बात करेंगे तो देश के जो आम नागरिक हैं उनका विस-, उनका जो विश्वास है वो कहीं ना कहीं डगमगा जरूर जाएगा, जो कि बिल्कुल भी देश के लिए उचित नहीं है। ऐसे में मैं यही चाहता हूं कि आप इस पर संज्ञान लें, आप इस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करें, जिससे कि कोई भी नेता, कोई भी, अ, सीएम ऐसा बोलने से पहले दस बार सोचे।